बिहार की चुनावी जंग में पकडी रफ्तार आज पीम मोदी की एंट्री सासाराम गया और भागलपुर में रैली रोतास और भागलपुर में पीम मोदी की रैली में शामिल होंगे नितीश कुमार एंडी एंडे उमीदवार के लिए मांगेंगे वोल्ट आज बिहार के चुनावी जंग में राहूल गांदी की भी होगी एंट्री भागलपूर और नवादा में दो रैलियों को करेंगे संबोधित नवादा में दिखेगी राहूल और तिजस्वी की जुगलबंदी कॉंग्रिस के पूर्व अध्यक्ष के साथ मंच पर मौजूद होंगे महा गठबंदन के सीएम उमीदवार बिहार के चुनावी बाजार में खुला बादों का पिटारा बीजेपी ने जारी किया पार्टी का विजिन डॉक्यमिन्ट तिजस्वी की 10 लाख नौकरी के वादे का बीजेपी ने दिया जवाब 19 लाख रोजगार का किया बादा बिहार के लिए विजिन डॉक्यमिन्ट में बीजेपी का बड़ा वादा हर बिहारी को मुफ्ट में मिलेगा कोरुना का वैक्सीन बीजेपी के वादे पर राहूल गांदी का तंग्जी कहा वैक्सीन और जूटे वादे आपको कब मिलेंगे ये जानने के लिए राज्जी की चुनाव की तारीख देखी बीजेपी के रोजगार के वादे पर कॉंग्रिस ने उठाए सवाल रंदीत सुर्जेवाला बोले नितीश जो कहते हैं नौकरी के लिए पैसा नहीं तो रोजगार कहां से देंगे तेजस्वी आदव के ठकने वाले बयान पर नितीश ने दिया जवाब कहा पहले बताएं कोरोना लॉकडाउन में कहां थे आरजेडी के नेता मुझवपरपूर में से एम नितीश की दो रैलियों में तूटे कोविड के नियम न दूरी दिखी और ना ही चेहरो पर मास्क लालू ने एंडिये पर फिर साधा निशाना ट्वीट किया नया पोस्टर नितीश को बताया मौका मंत्री और सुशील मोदी को बताया धोखा मंत्री कैमूर जिले के रामगर में प्लूरल्स पार्टी की अध्यक्ष फुश्पम प्रिया चौधरी ने किया रोडशो नुआउम की रैली में बोली मैं तमाशा करने के लिए नहीं आई बिहार वासियों को आठ लाग सरकारी और असी लाग ट्राइविट नौकरी देने आई पटना में कॉंग्रेस दफ्तर पर इंकम टैक्स का चापा गाड़ी से आठ लाग रुपे मिलने का दावा शक्ति सिंग गोहिल और सुर्जेवाला से भी हुई पूछताच कॉंग्रेस ने बताया साजश पटना में कॉंग्रेस दफ्तर पर शाप इमारी क्या लोचना की कहा ये तरीका सही नहीं आठ लाग रुपे तो आज तक चुनाव लड़ने वाले हर शक्स के पास होंगे अपूयादव का रोव बीजेपी जेडियू और आरजेडी ने माफियाओं को बाटे टिकट कहा चुनाव में सबसे ज्यादा पैसा बीजेपी बाहर रही है जेडियू आरजेडी तीसरे पाइदान पर बीजेपी के होशना पत्र में मुफ्त वैक्सीन के वादे पर भड़की शिवसेना कहा ये वादा नौकरी के वादे से अलग ये कुछ इसी तरह कि तुम मुझे वोट दो मैं तुम्हें वैक्सीन दूँगा नितीश को ठका कहने पर भड़के कानून मंत्री रविश अंकर प्रसाद बोले जो ठका हुआ कह रहे हैं उनके पिता जेल में है हाजीपुर में आरजडी वेता का साइकल से प्रचार गाउं गाउं जाकर कर रहे हैं गुहार मुरैना में कमलनात को लेकर बीज़पी उम्मीदवार की धमकी बोले भिंड मुरैना में इमर्ती को आइटम कहा होता तो ग्रामपुर की स्वार सीट पर उप्चुनाव कराने का हाई कोड का आदेश आजम खान की विधायक बेटेगी सदस्यता हुई थी रद्ल ब्यार में चुनावी जंग के बीच मुंगेर में मिला हतियार का जकीरा गंगा में फेके हतियार को गोता खोरों की मदद से निकाला गया ब्रभमोज के बाद भारतिये नौसेना की एक और उडान अरब सागर में किया एंटी शिप मिसाइल उडान का सफल परिक्षन बुलंद शहर में पुलिस ने घेरा बंदी कर दो बदमाशों को पकड़ा मुठवेड के दौरान 25,000 का इनामी बदमाश अर्मान गोली लगने से हुआ घायल दिली के नस्दीक गुरुग्राम का वायू प्रदूशन से सामना स्मौग से बढ़ी दिक्कत अलिगर में भी आज सुबह धूंद भरी दिखी बढ़ा प्रदूशन एयर क्वालिजी इंडेक्स 323 रहा आगरा में पुलिस ने मुठवेड में बदमाश हसन घायल हसन पर एक सेल्समान की हत्या कर साथ लाख की लूट का है आरू दर्भंगा में आपसी विवाद में दो पक्षों में हुई मार्क्रिट एक पक्ष में सडक पर लगाया जयाब पुलिस में हटाया अज मेर में पटाकी दुकाग की दुकान में लगी भीशण आग शॉट सरकिट से आग लगने की आशंग का पटाके जलकर खाक आलुग्याज के दाम में लगी आग, मंडियों में बढ़े दाम दिल्ली के बिगडी आबो हवा आज स्मॉग भरी सुभे से हुआ सामना होईनी इलाके में 391 रहा एयर क्वालिटी इंडेक्स मॉंबई के नाकपड़ा इलाके में सिटी सेंटर मॉल में लगी बीशन आग, अब तक काबू नहीं पाया जा सका करोडों का नुकसा मॉल में आग पहले एक मुबाईल सेंटर में लगी फिर तेजी से फैली, आग पर काबू पाने के दोरान एक दर्मकल कर्मी जुनसा दर्मकल की 30 गाड़ियों से आग पर काबू पाने की कोशिश जारी रात आठ बजे मॉल में लगी आग, धुआ भरते ही पूरे मॉल को खारी कराया गया आईपेल में सन्राइजर्स हैदराबाद ने राज़सान रॉयल्स को दी करारी शिकस्त आठ विकेट से हराया राज़सान ने 20 ओवर में 6 विकेट पर वनायते 154 रन हैदराबाद ने 19 वे ओवर में महस 2 विकेट खोकर हासिल की जी सन्राइजर्स की बल्ले बाज मनीश पांड़े ने खेरी धमाकिदार पारी सिर्फ 47 गेंदों में बनाए नाबाद 13 रन मनीश पांड़े अपनी पारी में 4 चौक के और 8 लंबे चक्के जड़े बने मैन अप दे मैच विजे शंकर ने मनीश पांड़े का बकूबी निभाया साथ 51 गेंदों पर 52 रन बना कर नाबाद लोटे नवस्कार मैं हूँ अंजना ओमकश्यप हमें उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रही आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना नहीं